देखिए, अब जनता दल यूनाइटेड में कुछ लोगों ने अगर आ, एकदम ठान ही लिया है कि पार्टी को बर्बाद करके ही छोड़ेंगे, तो फिर उस पर क्या कहना है। पार्टी के निष्ठावान, समर्पित, पुराने नए साथियों सबकी बैठक है यह, और बैठक का मकसद, बैठक का एजेंडा ही है पार्टी को कैसे मजबूती प्रदान की जाए। अब इसके बावजूद इस बैठक के बारे में अगर कोई कहे कि असंवैधानिक है, कार्रवाई होगी, तब तो समझ लीजिए कि भगवान ही मालिक है। फिर हम तो अभी भी आग्रह करेंगे मुख्यमंत्री जी से कि मुख्यमंत्री जी आप हस्तक्षेप कीजिए, लोगों के कहने में मत आइए, अपने हिसाब से आप निर्णय लीजिए, सारी चीज़ों को आप देखिए, मुझ मेरी जब जरूरत हो तो बुलाइए, हम भी आपके साथ बैठकर बात करने को तैयार हैं, हमने हमेशा कहा है। तो अभी भी हम उनसे उम्मीद करते हैं कि मुख्यमंत्री जी पहल करें और पार्टी कैसे बचेगी इस पर गौर करें।
वो तो बार बार कह रहे हैं कि जिसको जाना है जाए, कोई असर पार्टी पर नहीं पड़ेगा।
तो इसलिए हमने कहा कि अगर पार्टी को बर्बाद करने का ही कुछ लोगों ने ठान लिया है कि मुख्यमंत्री जी को उल्टा सीधा सलाह दे करके और कुछ भी करवाते रहें, तो ऐसे लोगों की करामात एक तरह से कहिए कि सफल होती हुई दिख रही है। कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी को उल्टा सीधा सलाह देते रहें और मुख्यमंत्री जी इस तरह से एक्ट करें कि पार्टी बर्बाद हो जाए। तो जो लोग चाहते हैं उन्हीं की बात में आकर अगर मुख्यमंत्री जी काम करेंगे तब तो इसमें हम लोग क्या करेंगे।
उपेंद्र कुशवाहा जी क्या दूरियां इतनी बढ़ गई है कि मुख्यमंत्री बार बार ये कह रहे हैं कि कृपया उपेंद्र कुशवाहा जी के बारे में आप लोग हमसे नहीं पूछें।
देखिए, हमको तो उस दिन भी बहुत आश्चर्य लगा था जिस दिन मुख्यमंत्री जी ने मीडिया के लोगों से कहा था कि आप लोग जरा उनको मैसेज दीजिए कि बात करेंगे। तो मेरे बारे में मीडिया में वो नहीं बात करना चाहते हैं या चाहते हैं उनकी मर्जी, लेकिन व्यक्तिगत रूप से उनके प्रति सम्मान का भाव मेरे मन में हमेशा रहा है, अभी भी है, आगे भी रहेगा। तो अभी भी हम उनसे आग्रह करते हैं कि मुख्यमंत्री जी, व्यक्ति का सवाल अलग है, लेकिन पार्टी तो विरासत है ना, और पार्टी करोड़ों लोगों की पार्टी है, तो इस पार्टी को बर्बाद मत होने दीजिए, बचाइए। अभी भी आग्रह उनसे।
मुख्यमंत्री के इस बयान को कैसे देखते हैं? जब उनसे कैबिनेट एक्सपेंशन में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि डिप्टी सीएम से आप लोग बात कर लीजिए।
देखिए, सीधी सी बात है, यह जुरिस्डिक्शन सीधे सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री का होता है कि मंत्रिपरिषद का विस्तार कब हो, नहीं हो, कौन उसमें आवे नहीं आवे।
हाँ, गठबंधन में अगर किसी दूसरे दल से सलाह की जरूरत है तो सलाह भी आवश्यक होता है, लेकिन सलाह भी करना हो तो अंदर की बात होती है। सार्वजनिक रूप से यह कहना कि डिप्टी सीएम निर्णय लेंगे, तो यह तो हम जो बोलते रहे हैं कि कोई ना कोई डील हुई है आरजेडी और जेडीयू के बीच में, उसके अकॉर्डिंग मुख्यमंत्री जी का यह बयान है। उनके बयान से तो हमारी बात को पुष्टि मिलती है।
वो ओपोजिशन को एक करने की बात कह रहे हैं, लेकिन जिस तरह से तेजस्वी यादव की मुलाकात अरविंद केजरीवाल से हो रही है, उसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, इस मुहिम को अगर हमको लगता है कि बहुत सीरियस होते मुख्यमंत्री जी तो अभी नहीं, छह आठ महीना पहले जब महागठबंधन बना फिर से, उस वक्त इस बात की शुरुआत हुई कि मुख्यमंत्री जी इस काम में लगेंगे, लेकिन कहाँ उसके बाद तो कोई गंभीरता दिख ही नहीं रही है। अब कहने के लिए हाँ, हो सकता है कि उन्होंने थोड़ी कोशिश शुरुआती दौर में की जो दिख रही थी, तो उसमें ठीक से रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स नहीं मिला, जिसके चलते है कुल मिला जुला कर आज की स्थिति में हमको नहीं लगता है कि कोई कहीं से कोई आगे विपक्ष की एकता का कोई मोर्चा प्लेटफॉर्म बन पाएगा, हमको इसकी उम्मीद नहीं।
लॉ एंड ऑर्डर पे क्या कहेंगे? लगातार हत्याएं, मारपीट, लूट हो रही है जो।
देखिए, जो मैसेज है लोगों के बीच में कि अब मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री के रूप में एक्ट नहीं कर रहे, कोई दूसरा व्यक्ति मुख्यमंत्री के रूप में एक्ट कर रहा है, कभी-कभी दिखता भी है, तो ऐसी स्थिति में लॉ एंड ऑर्डर को फिर संभालना नहीं संभव है। ये तो लोगों ने देखा है ना पहले भी, तो आज फिर से वो उसी स्थिति की ओर स्टेट बढ़ रहा है और यह सबसे ज्यादा चिंता का विषय है।
जंगल राज की, आपको लग रहा है कि जंगल राज की तरफ स्टेट बढ़ रहा है?
देखिए, अब संज्ञा किस नाम से उस पुराने राज्य को आ, क्या संज्ञा दी जाए वो एक अलग विषय है, लेकिन जो कुछ भी उस वक्त था वह तो भयावह स्थिति थी ही ना, जिसको जो मर्जी जहां करे, तो वैसी स्थिति की ओर कभी-कभी संकेत मिलता है कि फिर से शायद वैसी स्थिति की शुरुआत हो रही है क्या। तो इसलिए तो हम कह रहे हैं बार-बार कि मुख्यमंत्री जी अपने हिसाब से एक्ट करेंगे तो ऐसी स्थिति नहीं आएगी, लेकिन अपने हिसाब से एक्ट नहीं करेंगे तब तो स्थिति धीरे-धीरे वही आएगी।
लेकिन वो तो बोल रहे हैं कि जंगल राज नहीं, जनता का राज है ये।
देखिए, अब हमने कहा कि चाहे उस समय के राज को कोई और संज्ञा दे लीजिए या जो कह रहे हैं उसको कोई राज कह लीजिए, वो एक अलग विषय है, लेकिन सच्चाई तो अलग है ना। नाम देने से क्या होता है, सच्चाई अलग है।